इना किसी इंट्रो के अंदर टाइम वेस्ट करते वे सीधा पॉइंट के ओपर आते हैं अगर आपने इस वीडियो के ओपर क्लिक किया है तो इसका मतलब यह है कि आप भी अपने बोर्ड एक्जाम के अंदर अच्छा स्कोर करना चाहते हो आप भी zero से hero student बनना चाहते हो तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच ऐसी techniques बताने वाला हूँ जिनकी help से कि आप अपने बोर्ड एक्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर कर पाओगे तो सबसे first step जो है अपने लोगों में से 90% of the student हैं वो distracted होकर कि इस वीडियो को देख रहे हूं और इस वीडियो के बाद में स्क्रोल करते करते दूसरी वीडियो देख रहे तीसरी वीडियो वो सिर्फ उसे of strategy वीडियो देख रहे हैं और उनका mindset topper वाला नहीं है ये इसलिए है क्योंकि आपका जो mind है आपको लग रहा है कि आपसे नहीं होगा इसलिए आप एक वीडियो के बाद में दूसरी वीडियो उसके बाद में तीसरी वीडियो ऐसे करके आप अपना time waste कर रहे हो तो सबसे पहले तो आपको जो mindset है आप उसे set करो आपको अगर ये लग रहे हैं कि टफ है तो आप यहाँ पर बहुत जादा गलत हो आप एक बार याद करो कि जब आप छोटे थे आपको cycle चलाने नहीं आते थी आप बार बार गिरते भी थे आपके लगती भी थी लेकिन क्या आपने उसको कभी छोडा नहीं छोडा आपने उसको फिर से start के और अब आपको बोलेगी cycle चलाने आप बोलो कि बहुत ही जादा आजान तो इसी तरीके से आपका mindset आप set करो कि भाईया पढ़ना बहुत जादा simple और मैं आसानी से कर सकता हूँ जब तक आपका वो जो topper वाला mindset नहीं होगा जब तक आप यह नहीं करोगे कि भाई मुझे अच्छा score करना है मैं अच्छा score कर सकता हूँ जब तक आप खुद के ओपर विलिव नहीं रखो कि जब तक आप नहीं कर सकते हैं टॉपर हमें से यह बोलते हैं कि yes I will do it तो इसी तरीके से आपको अपने आपको टॉपर मानना है और अभी के अभी कमेंट करना है कि yes I will do it क्योंकि आप भी कर सकते हो अब इसके बाद में ह जिन्दा रह जाता है अब भीस स्टोडी से मैं क्या सबजाना चाहता हूँ आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करते हो कि एक जो चैप्टर है उसको आदा किसी और से पढ़ते हो फिर किसी और से पढ़ते हो ऐसे करते हो बहुत सारे अलग अलग जगह के उपर आप लोग टाइम अपना है वेस्ट कर देते हो फिर भी आपको वह चैप्टर कम्पलीट नहीं होता है इसलिए जब भी आप कोई भी सिर्फ एक रिसोस से पढ़ना है और एक ही टीचर से पढ़ना है. अगर आप अलग अलग जगह के आपना करो गे तो आपका वो चैप्टर कभी भी कम्प्लीट नहीं होगा और इस स्रेटेजी को बोलते हैं वन रिसोर्स strategy और इसके बाद में जो third strategy बताने वाला होनों ये बहुत बड़े scientist लोग भी से यूज में लेते थे Albert Einstein हो गया Newton हो गया ये सब इसे यूज में लेते थे इस strategy का नाम है golden hour strategy अब इस strategy के अंदर क्या होता है basically आपका एक से दो घंटे का ऐसा time रहेगा जिसके अंदर कि आपको distraction free होकर के study करने है आप सिर्फ और सिर्फ study room के अंदर बैठे होंगे और आप दो घंटे के लिए पढ़ोगे और उसके अलावा आपको distract इसमें नहीं होना है क्योंकि आप जब तक किसी काम को फोकस से करोगे ना तो आपको वो चीज़े जादा याद रहेंगी आप अगर फोकस से दो घंटे भी study करते हो ना तो आप उसके अंदर साथ से आठ घंटे की study कर ले तो इतनी जादे effective होती है तो आपको अपने दिन के अंदर चाहिए वो दिन में निकालो रात में निकालो आपको दो घंटे ऐसे निकालना है जिसके अंदर कि आप डिस्ट्रेक्ट फ्री होकर कि study करो अपने रूम का अंदर से लॉक कर दो पानी लेकर के बैठो सब कुछ एक साथ लेकर के बैठो अगर आप दो घंटे बैठ रहे हो तो ऐसा बैठना है कि आपको बिल्कुल भी उसमें डिस्ट्रेक्ट नहीं होना है देन फिर इसके बाद में नंबर फॉर्थ है जो कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट की प्राबलम है ओवर्थिंकिंग की जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हम यह सोचते हैं कि यार मेर को हैना मैसेज नहीं है उसका मेरा दोस्त हम फोन चलाएंगे यह करेंगे वो कि ऐसे उपर उपर से स्टेडी करते हैं तो इसके सिंपल सा सॉलुइशन है जब भी आप स्टेडी करने बैठ हो तो आप इन अपने साथ में रफ नोट बुक लेकर के बैठना खास करके जब आप SST पढ़ रहे हों इंगलिश पढ़ रहे हों हिंदी पढ़ रहे हों साइंस सब्ज tough पढ़ तो आपको इसके अदर एक पैं और एक नोट बुक लेकर के बैठना अब जब भी आप सड़ी करो ना तो वसके कि अदर कुछ भी लेक्ते रहे हो उसे लोगस जैसे की चार जाना कर्रणाग चिए आप पढ़ भी इसके आप कर आप जादा अरिखति कार गर मैक्सिमम टाइम वेस्ट होता है तो इसलिए आपको इससे दूर रहना है आपको अपने माइंड को क्योंकि अभी टाइम बहुत कम है आपको फोकस होकर के स्टेडी करनी है तो ये वाली जो टेक्निके बहुत ही जादा हेल्प करेगा अब इसके बाद में लास्ट और फाइनल स्टेप देखो आप इन दिन में कितना भी स्टेडी करो आपको अपना जो रिविजन है उसे सबसे ज़ादा अच्छा रखना है क्योंकि एक्जाम होल के अंदर आप में से मैक्सिमम स्टुडेंट की प्रॉबलम ही होते है लिए आप में आता तो सब कुछ था लिए एक जाकर भूल गे एक्जाम के अंदर हम लिख नहीं पाए क्योंकि एवरेज और टॉपर के अंदर बस यही डिफरेंस होता है तो यह डिफरेंस कैसे कम होगा यह कम होगा आपका रिविजन से और यह रिविजन के लिए एक ऐसी जैपनीस टेक्निक में आपको बताने वाला हूँ जो कि वो लोग यूज करते हैं जिससे कि वो अपना कम टाइम के अंदर जादा काम कर पाते हैं और उसे के साथ में उसे याद भी रख बाते हैं लिए क्या जीसले है तो इस टेक्निक के अंदर क्या है कि जैसे कि कोई भी ऐसी चीज़े हैं जो कि आपको याद करने जैसे कि मैज के अंदर आपको बारबार भूल जाता हूा जिस कि याप चुट करने बैठों उससे 10-15 मिनट पहले आपको इन वो सब चीजे फिर से रिवाइस कर लें खास कर कि मैथ की जो फॉर्मॉलाज होते हैं उन्हों हम एक्जाम के अंदर जाकर के कन्फूज हो जाते हैं कि यार यह प्लस भी था यह माइनस भी था तो यह जो चीजे हैं यह कैसे काम ह हो जैसे कि फॉर एक्जाम्बल के लिए आज आपने चार चैप्टर स्टैडी कि तो आपको इन रात को सोने से पहले उन चार चैप्टर का एक बर रिविजन जरूर से कर लेना है क्योंकि हमारे जो माइन्ड है यह उस चीज को अगर आप उसी दिन वापी से पढ़ लेतो त जो कि मैं आप लोगो को अभी बताने वाला हूं वो यह है कि आप और उसे के साथ में बोनस पॉइंट में आप लोग को देता हूं जो कि आपकी एक्जाम्ब रिप्रेशन में बहुत जादा हेल्प करेगा वो यह है कि आप लोगो को एन अपने टाइम टेबल जरूर से कर रहे हो तो इसको अगले दिन के लिए शिफ्ट करो और एक बात हमेशे याद रखना कि यह नहीं है कि आप अगर तीन-चार गंटे स्टडी करो एकदम से दस भार गंटे करोगे तो आपसे वो नहीं होगा उसको ग्रेजुएली आपको इंक्रीस करना है तीन गंटे करो त उनको यह लग रहे है कि भाई आप मेरा तो स्लीबस ही कंपलीट नहीं हो अब मेरे साथ वाले जो दोस्ते उनका तीन-चार बार रिविजन हो चुका और मैं अभी तक स्लीबस कंपलीट नहीं कर पार हो मेरे पास में टाइम कम है ही कर सकते हो बिलिव मी मैं आपको बोल रहा